आज का हमारा टॉपिक है जी समास का, और कंप्लीट पढ़ना है, हो सकता है दो घंटा ढाई घंटा लग जाए, है ना। देखो सबसे पहले देखेंगे संधि और समास में अंतर, जो लगातार प्रश्न बन रहा है यहाँ से, ठीक है। जो संधि है यह वर्णों का मेल होता है जी, और जो समास है वह शब्दों का मेल होता है, शब्दों का, ध्यान रखना इसको, ठीक है। जैसे यहां पर लिखे हम लोग विद्याधन आलय, ठीक है, विद्याधन आलय, तो यहां पर आ आ का मेल हो रहा है वर्ण का, और यहां पर विभक्ति का लोप है, जैसे गंगा का जल, तो क्या जाएगा जी, गंगा जल, ठीक है, गंगा जल। इसमें जी शब्दों का क्या हो रहा है, मेल हो रहा है, और इसमें वर्णों का मेल हो रहा है। नेक्स्ट, संधि में वर्णों के मेल से विकार उत्पन्न होता है, तो समास में जी विभक्तियों का लोप से होगा, मेल से नहीं लोप से, ठीक है। नेक्स्ट, संधि में कभी भी समास नहीं हो सकता, किंतु समास में संधि होता है, जैसे सुरासुर, क्या जाएगा इसका जी, सूर और असुर, ठीक है, सुरासुर। तो समास में संधि हो सकता है, किंतु संधि में कभी भी समास नहीं होगा जी, ठीक। नेक्स्ट, संधि का विलोम होता है विग्रह, और समास का विलोम होता है व्यास, याद रखना व्यास, ठीक है। तो यहां पर विग्रह और एक विच्छेद भी हो सकता है ना विलोम में, ठीक है। विग संधि का अर्थ क्या है, तो संयोग, मेल, समझौता और एक तरह का वर्ण विकार। जबकि समास से, समास के कारण क्या होता है जी, जो शब्द है वो संक्षेप हो जाता है। जैसे मान लो आप किसी होटल में गए, आपको लेना है दही बड़ा, तो आप बोलोगे दही में डूबा हुआ बड़ा देना, ठीक है, तो समझ ही नहीं पाएगा या लंबा समझ आएगा, उसी को बोल दिए दही बड़ा, है ना, तो ये संक्षेप हो गया। यही आपका संक्षेपीकरण कहलाता है, ये घटाना कहलाएगा, संक्षिप्त करना कहलाएगा या कम करना कहलाता है, ठीक है। तो ये विलोम को सबसे पहले पढ़ना है ना। उसके बाद देखो परिभाषा क्या बनेगा जी, इतना पढ़ने के बाद तो परिभाषा बन ही जाएगा। दो या दो से अधिक पद, और कामता प्रसाद गुरु की पुस्तक में जी शब्द यूज करता रखना है ना। तो दो या दो से अधिक पदों या शब्दों के मिलने से जो एक नया स्वतंत्र पद बनता है, है ना, उसी को बोलते हैं समस्त पद। समास पद नहीं, समस्त पद बोलते हैं, ठीक है। या इस समस्त पद बनने की प्रक्रिया को क्या बोलेंगे, समास कहते हैं। कई बार परीक्षा में ऐसा आ चुका है तो कोई दिक्कत नहीं है ना।
और कामता प्रसाद गुरु के अनुसार ये नीचे दिया हुआ है, जो अभी तक नहीं आया है, और यही किसी का थोड़ा सा नवीन संस्करण है ना। उसके बाद देखो इसका शाब्दिक अर्थ क्या है, तो अभी हमने पढ़ा जी, संक्षेप या संक्षिप्तीकरण या घटाना या संक्षिप्त करना या कम करना। जैसे पहले किसी को गुड नाइट भेजना है तो पूरा पूरा लिखना पड़ता था, गुड नाइट, है ना, स्वीट ड्रीम, है ना जी, टेक केयर, है ना। आजकल जी एन आदमी समझ गया, तो यही तो है संक्षिप्तीकरण, ठीक है, बन जाएंगे। उसके बाद समास का विलोम क्या होता है जी? व्यास, ठीक है। समास को हिंदी भाषा में लाने के पीछे क्या उद्देश्य है, इसका क्या प्रयोजन है? जैसे आप लोग यहां पर आए हो तो इसका प्रयोजन है पढ़ने लिखने के लिए, है ना, तो वैसे इसको यहां पर शामिल करने के पीछे क्या प्रयोजन रहा, ठीक है। तो प्रयोजन में याद रखना जी, इसका है कम शब्दों में अर्थ का विस्तार, कम में बम, ठीक है, छत्तीसगढ़ी में बोले तो ही हो जाता है ना। नेक्स्ट अनुशीलन, ये कहां से आया है? तो याद रखना संस्कृत व्याकरण से आया है, ठीक है। तो ये एक समास के तत्व, एक बार आया था कि समास के कितने तत्व हैं, तत्व है ना जी, है ना। तो समास के तत्व या अवयव ये चार है, याद रखना। प्रथम पद, द्वितीय पद, समस्त पद, इसको समास पद नहीं बोलते, समस्त पद बोलते हैं, समस्त पद। और उसके बाद आएंगे समास विग्रह। चार हुआ, कौन कौन सा हुआ? प्रथम पद, द्वितीय पद, समस्त पद और समास विग्रह, ठीक है। तो एक शब्द है यहां पर देखिए पुरुषोत्तम, दिख रहा है जी, है ना। तो इसमें जो पुरुष होगा, पुरुष, और एक हो जाएंगे उत्तम, दो शब्द है, ठीक है। इसमें जो पुरुष है ये कहलाएगा आपका प्रथम पद, या इसी प्रथम पद को बोलते हैं जी पूर्व पद, ठीक है। उत्तम ये कहलाएगा द्वितीय पद, या इसी को बोलते हैं उत्तर पद, ठीक है। उत्तर पद याद रखना, लिखो मत, लास्ट में उसके पीडीएफ ले जाना, याद करो, ठीक है। और ये जो दोनों का समास होने से जो शब्द बना है पुरुषोत्तम, यही कहलाता है आपका समस्त पद, ठीक है। और इसको पुरुषों में उत्तम यदि हम तोड़ दिए तो यही कहलाएगा समास विग्रह, ठीक है। इसी प्रकार आप देख सकते हो गंगा जल, ठीक है। तो गंगा क्या जाएगा जी? पूर्व पद या प्रथम पद, जल याद रखना उत्तर पद, और गंगा जल समस्त पद, है ना। और यहां हो जाएंगे गंगा का जल, ये क्या हो जाएगा जी? समास विग्रह हो जाएगा, ठीक है। तो परिभाषा देख लो जी। नेक्स्ट देखेंगे समास के प्रकार या भेद, इसको लिखना है जी, चलो लिखो इसको।
समास के प्रकार या भेद। तो समास के कितने भेद होते हैं? तो समास के छह भेद होते हैं, रखना, छह भेद, है ना? कौन कौन सा जी? पहला हो जाएगा अव्ययीभाव समास, दूसरा जी तत्पुरुष समास, ठीक है, ध्यान देना, एक बार में याद होगा, ध्यान दिए तो। तीसरा हो जाएंगे कर्मधारय समास, ठीक है, कर्मधारय समास। और उसके बाद नेक्स्ट आएंगे चौथा द्विगु समास, पांचवा हो जाएंगे द्वंद्व समास, ठीक है, और छठवां हो जाएगा बहुव्रीहि समास, ठीक है, बहुव्रीहि समास याद रखना, ठीक है। अव्ययीभाव समास वह समास जिसका प्रथम पद प्रधान होता है, ठीक है, प्रथम पद प्रधान होता है, इसको बोलेंगे अव्ययीभाव समास, ठीक है। जैसे उदाहरण के लिए प्रतिदिन, ठीक है, दिमाग में फोकस करना भाई, ठीक है। मैं बोला आपको कि प्रतिदिन पढ़ाई करना पड़ेगा, आपके मन में क्या भाव है जी? दिन बोला अलग, प्रतिदिन मतलब अरे यार रोज पढ़ना पड़ेगा, मतलब जो प्रति है ये याद रखना प्रभावी हो गया प्रति, ठीक है, हो गया। उसके बाद देखो नेक्स्ट है तत्पुरुष समास, इसमें जी द्वितीय पद प्रधान होता है, इसमें द्वितीय पद प्रधान होता है, ठीक। जैसे एक शब्द बोला चिड़ी मार, चिड़ी मार, इसका विग्रह करोगे तो क्या जाएगा जी? चिड़ियों को मारने वाला। तो किसका इमेज बना आपके दिमाग में? हाँ जी, चिड़िया का कि चिड़िया को मारने वाला का? चिड़िया को मारने वाला। उसके बाद दूसरा पॉकेट मार, हाँ जी, पॉकेट को मारने वाला, है ना। इसमें उस चोर का भूमिका दिमाग में आ रहा है, चोर का आ रहा है, ना कि पॉकेट का। यदि पॉकेट का आ रहा है तो फिर आप पॉकेट मार हो, ठीक है। उसमें आपका चोर की आ रहा रखना, कैसा होगा पॉकेट मारो, है ना। तो इसमें द्वितीय पद प्रधान रहा, और इसमें जी प्रतिदिन, आपको प्रतिदिन पढ़ना पड़ेगा, तो प्रति आपका फोकस हुआ, है ना। ये कर्मधारय और ये द्विगु, इसी के भेद हैं, है ना। नेक्स्ट द्वंद्व समास, इसमें दोनों पदों की, ध्यान रखना, दोनों पदों की प्रधानता होती, याद रखना, यहां पर दोनों पद आपके लिए प्रमुख हैं, है ना। यदि आपके माता पिता बोले, ठीक है, ले यहां खड़े हो, एक तरफ मम्मी एक तरफ पापा, बोल तू किसको ज्यादा प्यार करता है?
ठीक है, या मैं बोला माता पिता, ठीक है, माता पिता, तो आपका चॉइस क्या रहेगा जी? दोनों रहेंगे, दोनों की बराबर भूमिका होगी। ठीक है, तो वह समास जिसमें दोनों पदों की प्रधानता होती है उसको बोलते हैं द्वंद्व समास। ठीक, नेक्स्ट देखेंगे बहुव्रीहि समास। जैसे मैं बोला महेश, ठीक, दशानन, ठीक है, महेश दशानन, दशानन दस, आनन मतलब सिर, दस सिरों वाला। आपके दिमाग में ना तो दस का इमेज बना, ना तो सिर का, सीधा इमेज किसका बना? रावण का। वह समास जिसमें दोनों पद मिलकर, दोनों पद मिलकर किसी अन्य पद को इंगित करते हैं, या वह समास जिसमें दोनों पद की प्रधानता नहीं होती, दोनों पद गौण होते हैं और किसी अन्य पद की प्रधानता होती है, इसी को बोलते हैं बहुव्रीहि समास। समझो, है ना। पहला क्या बताया जी? पहला बताया है अव्ययीभाव समास। इसमें जैसे शब्द बोला तो उसका प्रथम पद आपको फोकस करना पड़ेगा। जैसे आप मान लो कहीं प्राइवेट कंपनी में काम किया, ठीक है, वहां पर उसके प्रमुख ने बोला आपको प्रतिदिन आना पड़ेगा, तो दिन फोकस नहीं रहा, प्रतिदिन आना पड़ेगा, प्रति, है ना भाई, आओ, ठीक है। नेक्स्ट रहेंगे तत्पुरुष समास में जी द्वितीय पद प्रधान हो जाएगा। चिड़ी मार, चिड़ियों को मारने वाला, तो चिड़िया के ऊपर हमारा ध्यान नहीं गया, ध्यान गया मारने वाला। पाकिट मार, पाकिट में ध्यान नहीं गया, पाकिट मार के ऊपर ध्यान दिया, ठीक है। उसी प्रकार जाएंगे द्वंद्व में जी, दोनों पद बराबर रहेंगे, ठीक है, बन जाएगा। उसके बाद बहुव्रीहि में दोनों पद मिलकर किसी अन्य पद को इंगित करेंगे, ठीक है। मैं दशानन बोला लेकिन आपके दिमाग में किसका फोटो आ रहा है? रावण का, दिमाग में ना जी, ठीक है। उसके बाद जैसे मैं बोला महेश, महेश लिखा हूं लेकिन फोटो किसका आ रहा है आपके दिमाग में? शंकर जी का, ठीक है। अब देखेंगे कर्मधारय समास, नील गाय, आपके दिमाग में किसका फोटो आया? कितने लोगों के दिमाग में नीला रंग का फोटो आया? हाँ, संग पुष्प पीने की आवश्यकता है जी आपको, ठीक है। इसमें नील गाय बोला तो गधा गाय का फोटो आ रहा है, इसीलिए बोला था चलो जी नया Raipur बोल के दिखाता आप, ठीक है। इसमें गाय का फोटो आ रहा है, नील रंग का नहीं, नीला का नहीं, वो गरवा नीला रंग का था ही भी नहीं, करिया रंग का था वो, ठीक है। तो वहां पर नीला की प्रधानता नहीं है, वहां पर गाय का फोटो बन रहा है, गाय का, है ना, नील गाय बोला तो आपके दिमाग में नीला रंग का फ़ोटो बना कि गाय का फ़ोटो बना? गाय का, है ना। तो मतलब द्वितीय पद प्रधान है तो अर्थात ये तत्पुरुष समास का एक भेद है कर्मधारय, ठीक है। इसका प्रथम पद विशेषता बताने हो जाएगा और द्वितीय पद जी विशेष हो जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट आएँगे द्विगु समास, है ना। इसमें जी प्रथम पद संख्यावाची होता है और द्वितीय पद जी गौड़ नहीं, प्रमुख रहेगा वही। जैसे मैं बोला चौराहा, ठीक है, चौराहा, चार राहों का समाह, तो आपके दिमाग में चार फ़ोटो बना कि चौराहा का फ़ोटो बना? चौराहा का मतलब द्वितीय पद तो प्रधान हुआ ना जी, ठीक है। तो पद की प्रधानता के आधार पर समास के कितने भेद हैं? तो चार भेद हैं, चार भेद है ना भाई, चार भेद। प्रथम पद प्रधान है तो अव्ययी भाव, द्वितीय पद प्रधान है तो तत्पुरुष, है ना। यदि दोनों पद प्रधान है तो द्वंद्व, और दोनों पद प्रधान न होकर कोई अन्य प्रधान है तो बहुव्रीहि, है ना। तो ये प्रश्न आता है पदों की प्रधानता के आधार पर समास के कितने भेद हैं? तो चार होगा। कौन कौन चार होगा? अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व और बहुव्रीहि, ठीक है। उसके बाद तत्पुरुष समास की भेद में आएँगे कर्मधारय समास एक और द्विगु समास दो, ठीक है, हो गया।